आज होने वाली है Word Meaning वाली क्लास। Word Meaning जो बहुत ज़्यादा मदद करते हैं आपको अंग्रेजी बोलने में। तो ऐसे Word Meaning जो वाक्यों को बनाते वक्त जो गैप आप महसूस करते हैं अपने हिंदी वाक्य को इंग्लिश में कन्वर्ट करते वक्त, उस गैप को फिल करने वाले हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू, शुरू करते हैं आज की क्लास। सबसे पहला जो शब्द है हमारे साथ वो आप यूज करेंगे जो आप वाक्य बोल रहे हैं हिंदी में, वहां पर अगर साथ या के साथ का इस्तेमाल आप कर रहे हो, जैसे आप कहते हैं ना कि मैं उसके साथ जा रहा हूं या वह मेरे साथ आ रही है, तो ये वर्ड का अगर आप यूज कर रहे हो और इसी वाक्य को जब आपको इंग्लिश में कन्वर्ट करना हो तो आप विथ वर्ड का यूज करेंगे। किसका यूज करेंगे? W I T H, with word का यूज करेंगे। जैसे हम आपके साथ हैं, वी आर विथ यू, हम आपके साथ हैं, वी आर विथ यू। अगर आप अपने हिंदी वाक्य में के बारे में या के संबंध में बात कर रहे हो, जैसे मैं उसके बारे में बताता हूं या मुझे उसके बारे में बताओ, मुझे उसके संबंध मतलब उस, उसके संबंध में कुछ बताओ, तो अबाउट वर्ड का यूज करते हैं। किसका यूज करते हैं? अबाउट वर्ड का यूज करते हैं। जैसे वह उसके बारे में बात कर रहा था, वह उसके बारे में बात कर रहा था, he was talking about him, he was talking about him, वह उसके बारे में बात कर रहा था, he was talking about him. तो क्लास को और आगे बढ़ाने से पहले बता दूं, प्रीमियम स्पोकन इंग्लिश की कोर्स करना चाहते हैं अगर आप, जो हमारे ऐप पर अवेलेबल है और ऐप गूगल प्ले स्टोर पर अवेलेबल है, वहां पर ये 2499 की कोर्स अब आप कर सकते हैं मात्र 299 में। कोर्स सेम रहेगी, 2499 वाली जो कोर्स है वही कोर्स 299 में दी जा रही है। छह महीने की वैलिडिटी के साथ ये कोर्स आती है, दो महीने की कोर्स है। आपको इसमें 60 वीडियो क्लासेस मिलते हैं, पीडीएफ मिलते हैं, नोट्स मिलते हैं, ऐप पर खुलते हैं ये सारे होमवर्क और उनके आंसर शीट भी आपको यहाँ पर मिल जाती है। तो जल्दी करिए और अपने आप को इस कोर्स के लिए रजिस्टर करिए। क्लास को आगे बढ़ाते हैं। ई बुक्स अगर आपको चाहिए तो इस वेबसाइट पर जाकर के आप इनमें से कोई सी भी ई बुक्स अपने लिए ले सकते हैं। और अब अगला वर्ड हमारे सामने, अगला शब्द है हमारे सामने ऊपर। क्या वर्ड है? वर्ड है ऊपर, जिसका मतलब होता है अबव। क्या मतलब होता है इसका? इसका मतलब होता है अबव, है ना। कैसे यूज करते हैं? जैसे यह सूची में ऊपर है। सूची का मतलब क्या होता है? सूची का मतलब आपको पता है, सूची को अंग्रेजी में कहते हैं लिस्ट। जैसे आप लिस्ट बनाते हो ना, सब्जी की लिस्ट बनानी है भाई, या फिर हमें जाना है तो कपड़े की क्या क्या पैकिंग करनी है उसकी लिस्ट बनानी है, तो हिंदी में इसको सूची कहते हैं और अंग्रेजी में इसको लिस्ट कहते हैं।
तो लिस्ट में ऊपर है, सूची में ऊपर है। This is above in the list. This is above मतलब ऊपर है, जैसे वन टू थ्री फोर लिखते हैं ना तो ऊपर साइड है। मान लो आप इलेवन नंबर आइटम की बात कर रहे हो या सेवेंथ नंबर आइटम की बात कर रहे हो और पांचवें नंबर की अगर बात करें तो ये तो ऊपर है ना लिस्ट में, समझ रहे हैं बात को। चलिए आगे बढ़ते हैं। आर पार, आगे को या के उस पार, अगर आप ये सब यूज कर रहे हैं हिंदी वाक्य में तो वर्ड अक्रॉस का यूज करेंगे। किसका यूज करेंगे? अक्रॉस वर्ड का यूज करेंगे। जैसे उनका कार्यालय स्कूल के उस पार है। क्या बोल रहे हैं? उनका कार्यालय स्कूल के उस पार है। His office is across the school. मतलब ऐसे मान के चलिए एक ऐसी सिचुएशन है जहां पर एक रोड है और रोड के इस तरफ स्कूल है और उस तरफ ऑफिस है, रोड के उस पार ऑफिस है। तो क्या कहते हैं कि उनका ऑफिस जो है रोड के उस पार है, स्कूल के उस पार है। सीधी बात है, रोड के उस पार स्कूल इस पार में है तो स्कूल के उस पार हो गया, करेक्ट। तो अक्रॉस वर्ड का यूज करते हैं। His office is across the school, across the school. बाद या के बाद, आफ्टर, किस वर्ड का यूज होगा? आफ्टर का यूज होगा। क्लास के बाद आप जा सकते हैं, क्लास के बाद आप जा सकते हैं। After the class you can go, after the class you can go. विरुद्ध या के खिलाफ, है ना, वर्ड यूज होता है अगेंस्ट। क्या यूज होता है? अगेंस्ट। जैसे उसके खिलाफ बात मत करो या उसके विरुद्ध में मुझे कुछ मत बोलो, तो अगेंस्ट वर्ड का यूज करेंगे। वह मेरे खिलाफ था, ही वॉज अगेंस्ट मी। वह मेरे खिलाफ था, ही वॉज अगेंस्ट मी। फिर है साथ में, साथ में यहां पर मतलब एक के साथ एक है, ऐसे वाली सिचुएशन है, तो साथ में कहेंगे अलोंग। क्या कहेंगे? कहेंगे अलोंग। जैसे वह अपने माता पिता के साथ आई थी, वह अपने माता पिता के साथ आई थी। She, she came along with her parents, she came along with her parents. जैसे स्कूल के पेरेंट्स टीचर मीटिंग में क्या बोला जाता है कि पेरेंट्स के साथ आना, है ना, तो come along with your parents, right. तो she came along with her parents. Parents का मतलब होता है जो गार्जियन होते हैं आपके, जो मदर फादर या जो भी आप उस सिटी में हैं तो जो भी गार्जियन है आपके, वो पेरेंट्स कहलाते। पेरेंट्स जो है वो जो अगर कोई और है रिलेशन में तो वो गार्जियन कहलाता है और पेरेंट्स आपके माता पिता होते हैं, ठीक है। अच्छा, के बीच या बीच में आप इस्तेमाल करेंगे बिटवीन। किसका इस्तेमाल करेंगे? इस्तेमाल करेंगे बिटवीन। के बीच या बीच में बिटवीन वर्ड का यूज करेंगे। जैसे शाम चार से पाँच बजे के बीच आना। Come between four P M to five P M. Between का यूज होता है जब आप दो चीजों की लिमिट को बांध देते हो। जैसे मैंने कहा चार से पांच के बीच आना, मतलब ना चार से पहले आना है ना पांच के बाद आना है, आपको चार से पांच के बीच आना है। Come between four P M to five P M. फिर है दो के बीच या बीच में। अभी बिटवीन पढ़ाया जब आपने दो लिमिट को बांध दिया, ठीक है। अभी कभी होता है ना ऐसा जिससे उससे बाहर बात करनी है। अब दो व्यक्तियों की बात करें तो इसके और इसके बीच में तो हमेशा बात नहीं करेंगे ना। जब दो से ज्यादा की बात करनी हो तो अमंग वर्ड का यूज करते हैं, के बीच या बीच में। किस वर्ड का यूज करेंगे? अमंग। और ये दो से अधिक के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। जैसे वह भीड़ के बीच था, कहाँ था? भीड़ के बीच था, भीड़ थी और भीड़ के बीच में वो था, तो he was among the crowd. He was between the crowd नहीं होगा यहाँ पर, क्योंकि बिटवीन दो के लिए यूज होता है, ठीक है। अमंग यूज होगा, चाहे भीड़ हो या दो से ज्यादा हो, वर्ड यूज करेंगे अमंग का। चारों ओर, इर्द गिर्द या के आसपास इस्तेमाल होगा around. A R O U N D, around इसको पढ़ते हैं। इस्तेमाल चारों ओर, इर्द गिर्द या के आसपास के तौर पर किया जाता है। जैसे वह पार्क के चारों ओर टहलती है। क्या बोल रहे हैं? वह पार्क के चारों ओर टहलती है। She takes a walk around the park, मतलब पार्क के बीच में नहीं, पार्क के चारों ओर, बाउंड्री बाउंड्री में टहलती है, ठीक है। She takes a walk around the park, मतलब पूरे को कवर कर लिया ना, पूरे को कवर कर लिया तो अराउंड वर्ड का यूज करेंगे, ठीक है। पर, में, से तीनों ही यूजेज के जगह पर आप इंग्लिश में एट का यूज कर सकते हैं, डिपेंडिंग कि वाक्य की क्या डिमांड है। अगर हिंदी में वाक्य में पर यूज हो रहा है और वाक्य की डिमांड फुलफिल हो रही है तो एट का यूज कर लेंगे। में का इस्तेमाल है, जैसे मैं एयरपोर्ट पर हूं तो यहाँ पर आप एट का यूज करेंगे। फिर में जो है उसका इस्तेमाल, उसके जगह पर भी एट का इस्तेमाल होता है एज पर वाक्य का डिमांड। और फिर से के जगह पर भी एट का यूज होता है एज पर वाक्य का डिमांड। जैसे क्लास रात आठ बजे से शुरू है, कहते हैं ना क्लास रात आठ बजे से शुरू है, the class starts at eight P M. समझ आ गई? The class starts at eight P M.
फिर है में, पर, को, इन तीनों के जगह पर भी आप ऑन का यूज करते हैं, अगेन एज पर वाक्य का डिमांड। यहाँ पर मे के जगह पर ऑन का यूज हो सकता है, पर के जगह पर भी हो सकता है, को के जगह पर भी हो सकता है। ये डिपेंड करेगा कि वाक्य जो आप बोल रहे हो वो कैसा है, वहां पर ऑन लगेगा या कुछ और लगेगा। जैसे मैं रविवार को फ्री नहीं हूं, I am not free on Sunday. मैं रविवार को फ्री नहीं हूं, I am not free on Sunday. फिर है ऑन टू, अगला वर्ड हमारे पास, के ऊपर या ऊपर, ऑन टू, राइट। कैसे इस्तेमाल करेंगे? वह साइकिल के ऊपर कूद गया, he jumped on to the bicycle. मतलब आपने क्या किया, आपने साइकिल देखी, बहुत एक्साइटमेंट में थे और अब दौड़ के आए और कूद गए। मतलब आपका जो मोशन, आप भी मोशन में हो और आप कूद गए उस चीज के ऊपर, तो वहां पर ऑन टू का यूज करेंगे। He jumped on to the bicycle. फिर अगला शब्द है का या की, ऑफ वर्ड का यूज करते हैं। किसका यूज करते हैं? ऑफ का। जैसे मेरे चाय की कप कहाँ है, मेरे चाय की कप कहाँ है, where is my cup of tea, where is my cup of tea. फिर है off, O double F off का यहां पर यूज हो रहा है, बंद, दूर या से दूर। इस्तेमाल करेंगे शब्द ऑफ का। जैसे पंखा बंद करो, स्विच ऑफ द फैन। पंखा बंद करो, बंद किसकी मदद से करेंगे? स्विच की मदद से। तो हमने कहा स्विच ऑफ द फैन। के लिए या लिए, फॉरवर्ड का यूज करते हैं। हम दौरे के लिए जा रहे हैं, we are going for tour. हम दौरे के लिए जा रहे हैं, we are going for tour. From से वर्ड के जगह पर यूज होता है फ्रॉम, जैसे मैं दिल्ली से हूं, है ना, तो फ्रॉम से वर्ड के जगह पर यूज होता है। मैं क्लास से वापस आ गया, I came back from class. मैं क्लास से वापस आ गया, I came back from class. में, भीतर या अंदर इस्तेमाल करते हैं वर्ड इन का। किसका यूज करेंगे? ये भी अगेन वाक्य की डिमांड के हिसाब से यूज होगा। उनका जन्म अक्टूबर में हुआ था, he was born in October. उनका जन्म अक्टूबर में हुआ था, he was born in October. के अंदर या में, वर्ड इनटू का यूज करेंगे। ये यूज होता है जब आप एक सरफेस से दूसरे सरफेस में एंटर करते हो। मान लो आप बाहर खड़े हो, आप गाड़ी के अंदर चले गए, तो वहां पर इनटू का यूज करेंगे, ठीक है।
जैसे हम कार में चढ़ गए, we got into the car, we got into the car, हम कार में चढ़ गए, we got into the car मतलब आप जमीन पे खड़े थे, आप जमीन से कार के अंदर चले गए, तो इनटू वर्ड का यूज करते हैं, right. Into the car, we got into the car, right. तो चलिए भाई, ये थी आज की क्लास। कैसी लगी कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा। क्लास बढ़िया लगी है, क्लास को लाइक करना है, शेयर करना है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए। अब ऐप जब आपने गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लिया अपनी फ़ोन पर, अब आपको आगे क्या करना है चलिए बता देती हूँ। सबसे पहले तो गूगल प्ले स्टोर पर जाइए, वहाँ पर ऐप को खोजिए Be Banker English ऐप, उसके बाद उसको अपनी फ़ोन पर इंस्टॉल कर लीजिए। फिर आपको सबसे पहले दिखेगा दो ऑप्शन, एक दिखेगा लॉगिन, दूसरा दिखेगा रजिस्टर नाउ। आपको रजिस्टर नाउ पर क्लिक करना है क्योंकि आप नए स्टूडेंट हो, आप पहली बार आ रहे हो, तो रजिस्टर नाउ पर क्लिक करेंगे, अपना नाम, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी डालेंगे और एक पासवर्ड सेट करेंगे, आसान सा पासवर्ड सेट करेंगे। फिर रजिस्टर बटन पर क्लिक कर देंगे। फिर आप जैसे ही ऐप के अंदर जाओगे, आप कोर्सेज को सर्च करना, उसके बाद रिकॉर्डेड क्लास पर क्लिक करना, फिर व्यू नाउ पर क्लिक करना, फिर यहाँ पर क्लासेस पर क्लिक करना और आपके सामने एक लिस्ट खुल जाएगी 60 क्लासेस की और हर क्लास जो है वो अनलॉक रहेगी। आप क्लास वन के अनलॉक नाउ पर क्लिक करना, फिर कूपन को यहाँ पर डालना, उसके बाद सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना, तो आप इस पेज पर पहुंच जाओगे। यहाँ पर आपसे पेमेंट मांगा जाएगा 299 का, तो आप यहाँ पर PhonePe, Paytm, Google Pay, MobiKwik, free charge, internet banking, credit card, debit card, किसी का भी यूज़ कर सकते हो और यहाँ पर पेमेंट कर सकते हो। जैसे ही आप एक बार पेमेंट करोगे, आपकी सारी क्लासेस, सारी की सारी क्लासेस जो है वो क्या हो जाएंगी, स्टार्ट हो जाएंगी, स्टार्ट नाउ हो जाएंगी। उसको क्लिक करके आप क्लासेस को देखना शुरू कर सकते हो। इसके अलावा कोई दिक्कत अगर आ रही हो तो व्हाट्सएप, ये वाला व्हाट्सएप नंबर है, अपनी दिक्कत को लिख करके जो है व्हाट्सएप कर दीजिएगा, हमारी टीम आपसे खुद कॉन्टैक्ट कर लेगी। जो भी दिक्कत आ रही है, है ना, उसको लिख करके व्हाट्सएप करिएगा ये वाले नंबर पर। ये पेड कोर्स वालों के लिए है। और ये वाले नंबर पर जो भी फ्री कोर्स वाले बच्चे हैं जिनको ई बुक की लिंक चाहिए या व्हाट्सएप के ग्रुप में ज्वाइन होना है, रोज़ की क्लासेस चाहिए वहाँ पर, या ई बुक्स चाहिए, या आपको टेलीग्राम का चैनल चाहिए, या आपको फ्री कोर्स चाहिए आपके अपने मोबाइल पर, तो ये वाले नंबर पर व्हाट्सएप करना। ऐसे वाले लोग जो भी मतलब बच्चे जिनको भी चाहिए फ्री कोर्स चाहिए वगैरह, तो वो लोग उस वाले नंबर पर व्हाट्सएप करना लिख करके, ठीक है। इसके अलावा इस नंबर ये वाली वेबसाइट पर जाकर के आप इनमें से कोई सी भी ई बुक ले सकते हो एज पर योर रिक्वायरमेंट। आपको जो सी भी बुक चाहिए, लगता है कि हाँ मुझे इसकी ज़रूरत है, तो यहाँ पर आप ले सकते हो। लेने के बाद एक चीज़ करना, डाउनलोड इसको ज़रूर कर लेना अपने फ़ोन पर, है ना, कि जैसे पेमेंट करोगे फिर बाहर नहीं आ जाना फट से, वहां पर डाउनलोड का टैब आएगा, उसको क्लिक करोगे फोन पे डाउनलोड हो जाएगा, इंटरनल मेमोरी में डाउनलोड होगा, राइट। इसके अलावा सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से कर डालो, और व्हाट्सएप का ग्रुप नहीं ज्वाइन किया है तो ज्वाइन कर लो। टेलीग्राम का चैनल इस लिंक के जरिए ही ज्वाइन करिएगा, Be Banker English classes के नाम से जो है टेलीग्राम पर चैनल है। इसके अलावा कोई सा भी नाम जो ये क्लेम करता हो कि वो बी बैंकर का चैनल है, वो नकली है, वो गलत है। आपको Be Banker English classes के नाम से चैनल मिलेगा, सत्रह अठारह हज़ार के करीब सब्सक्राइबर्स हैं। तो ये आपकी सेफ्टी सिक्योरिटी के लिए है, तो आप इसको देख लेना, उसके बाद ही इसको ज्वाइन करना, ठीक है। तो चलिए भाई, आ, मैं आपसे मिलूंगी आपकी अगली क्लास में। Till then thank you so much for watching. Stay tuned to Be Banker spoken English class.